नमस्कार दोस्तों, अनिल चोपड़ा स्वागत करता हूं आप सबका इस वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करेंगे सीताफल के बारे में। जो पुराना फार्म है जिसमें से हमें फ्रूटिंग लेना है उसी फील्ड के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो आपसे मैं बताऊं कि ये जो सभी पॉइंट है, वातावरण, खाद, पानी, आच्छादन, अंतर फसल, ये सभी पॉइंट के ऊपर हम वन टू वन डिस्कस करेंगे। क्यों बता रहा हूँ ये बात, तो अभी मौसम चल रहा है वसंत ऋतु का। वसंत ऋतु में सीताफल का रेस्ट पीरियड होता है, उसमें से धीरे धीरे पत्ते सब गिर जाते हैं और जैसे मौसम बदलेगा, गर्मी का मौसम चालू होगा, उस हिसाब से उसमें से नए पत्ते निकलना चालू होगा और नया फ्लावरिंग निकलना चालू होगा। ये वीडियो इसलिए इम्पोर्टेंट है कि आने वाली मौसम में अच्छा फ्रूटिंग हमें मिले। तो कौन सी कौन सी चीज़ों का सावधानियां रख के काम करना है और कौन से कौन से पॉइंट के ऊपर हमें इम्प्रूवमेंट करना है, ये सारे पॉइंट मैंने यहाँ पर आपको बताए हैं। तो ये सभी पॉइंट के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों हॉर्टिकल्चर फार्मिंग के रिलेटेड आपको टेक्निकल वीडियो जानना है तो आप अभी तक हमारे साथ जुड़े नहीं हैं तो हमारे साथ जुड़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल वाली घंटी को जरूर दबाएं ताकि हमारा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और दोस्तों ऐसा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूलें। इस वीडियो के रिलेटेड आपको कोई सवाल है तो मुझे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो। और दोस्तों सीताफल के बारे में अधिक जानकारी चाहिए तो स्क्रीन के ऊपर दिए गए नंबर पे आप सीताफल लिख के WhatsApp कर दीजिए, वहाँ पर सारा डिटेल्स आपको शेयर कर दूंगा। दोस्तों सबसे पहला पॉइंट हम समझते हैं वातावरण। वातावरण का मतलब क्या है कि अभी जो मौसम चल रहा है वो फ्रूटिंग ख़त्म हो चुका है, हार्वेस्टिंग ख़त्म हो चुका है और ये समय में प्लांट है वो रेस्ट पीरियड में चले गए हैं। अभी थोड़ा थोड़ा ठंड भी चल रहा है, धीरे धीरे ये क्लाइमेट गर्मी की तरफ आगे बढ़ेगा। ये समय में पौधे में से सभी पत्ते धीरे धीरे गिर जाएंगे, तो ये प्लांट है पूरा रेस्ट पीरियड में रुका हुआ है। तो ये समय में हमें खाद क्या मेंटेन करना है, पानी क्या मेंटेन करना है, तो ये सारे पॉइंट के ऊपर वन टू वन बात करते हैं। दोस्तों दूसरा पॉइंट है इस वीडियो का कि खाद हमें क्या मैनेज करना है। तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको तीन हिस्सों में बात करूंगा, ऑर्गेनिक खाद के बारे में, केमिकल खाद के बारे में और ये दोनों डालने के बाद जो जीवाणु है उसके बारे में जो हमारे पौधे को ये खाना खिलाने वाले हैं। तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको एक निवेदन करूंगा कि आप ये फर्टिगेशन करने से पहले, खाद डालने से पहले आपकी सॉइल का एक बार आप रिपोर्ट करवा दीजिए। अगर सॉइल रिपोर्ट आपके हाथ में होगा तो आपको पता चलेगा कि हमें कितना खाद मैनेज करना है। जब आप ऑर्गेनिक खाद डाल रहे हो तब आपको रिपोर्ट की आवश्यकता नहीं रहेगी, लेकिन जब आपके पास केमिकल खाद डालने का सिचुएशन खड़ा होता है उस समय आपको सॉइल रिपोर्ट की ज़रूरत रहेगी।
तो आप रिपोर्ट करवाते हो तो ये खाद आप इजीली मेंटेन कर सकते हो। कौन सी कौन से खाद की कितनी कितनी मात्रा डालनी है, ये सारी परफेक्शन पे आप जा सकते हो। तो चले दोस्तों, हम ऑर्गेनिक खाद के बारे में पहले बात करते हैं। दोस्तों, अभी समय रेस्ट पीरियड का है तो अभी हम खाद डाल रहे हैं, ये एकदम राइट समय है खाद डालने का, बेजल डोज का। तो सीताफल का आप फार्मिंग कर रहे हो तो सीताफल के फार्मिंग में ऑर्गेनिक खाद में आप गोबर का खाद है, वर्मी कंपोस्ट है, घन जीवामृत बना रहे हो तो घन जीवामृत है, या फिर कोई भी केचुए के खाद है, ये सारे ऑर्गेनिक खाद इसके अंदर आप डाल सकते हो। और दूसरा, आप प्रोटेक्शन के रूप में इसके अंदर नीम केक है, कास्टर केक है, तम्बाकू पाउडर है, ह्यूमिक एसिड है जड़ों की बढ़ाव के लिए, ये सारे खाद मिक्स करके आप ऑर्गेनिक के रूप में ये सीताफल में डाल सकते हो। दोस्तों, ये मैंने आपको अलग-अलग खाद बताया, उसमें से कोई भी आपको मिलता है वो आप अप्लाई करिए। ये सभी खाद आपको नहीं मिल रहे तो आप बाज़ार से कोई भी अच्छी कंपनी का रेडीमेड खाद भी इसके अंदर डाल सकते हो, जिसके लिए मैं आपको एक सजेस्ट करूंगा कि आप rising leaf organic pellet fertilizer इसके अंदर आप उपयोग कर सकते हो। दोस्तों, ये खाद मैं इसलिए आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि ये जो अलग-अलग अलग-अलग सभी मटेरियल है वो आप इकट्ठा करने के बाद अप्लाई करोगे, इससे अच्छा है कि आपको एक ही खाद के अंदर सारे कंटेंट मिल जाएंगे। और ये कंपनी ने एक पैलेट के रूप में तैयार किया हुआ है, जिसके अंदर गोबर है, वर्मी कंपोस्ट है, कोकोपीट डाला हुआ है, एलोवेरा डाला हुआ है, नेचुरल एमिनो एसिड है, सीवीड एक्सट्रैक्ट है, ह्यूमिक एसिड है, नीम खली है, कास्टर केक भी डाला हुआ है इसके अंदर, और तम्बाकू पाउडर भी इसके अंदर डाला हुआ है, रॉक फॉस्फेट भी डाला हुआ है। ये सारे कंटेंट को मिला के कंपनी ने एक ऑर्गेनिक खाद तैयार किया है। तो ये खाद भी आप अप्लाई कर सकते हो। आपके प्लांट की उम्र कितनी बड़ी है उस हिसाब से इसके अंदर दो केजी से चार केजी तक आप राइजिंग लीफ ऑर्गेनिक पैलेट खाद का उपयोग कर सकते हो। और दोस्तों, इसके बारे में अधिक जानकारी चाहिए तो स्क्रीन के ऊपर मैं नंबर देता हूँ, वहाँ पर कॉल करके कंपनी से आप इंफॉर्मेशन ले सकते हो और ऑर्डर भी कर सकते हो। वहाँ पर मुझे कॉल करने की आवश्यकता नहीं रहेगी। तो ये था ऑर्गेनिक खाद के बारे में बात। अभी हम बात करते हैं केमिकल खाद के बारे में। तो दोस्तों, केमिकल खाद डालना इससे पहले आपको आपकी सॉइल का रिपोर्ट करवा लेना है, तब जाके आप इसको प्रॉपर तरीके से मेंटेन कर पाओगे। फिर भी मैं आपको एक जनरल बात करता हूँ, तो आप बेजल डोज में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश युक्त खाद इसके अंदर आप डाल सकते हो। सल्फर, मैग्नीशियम, कैल्शियम जैसे खाद जो है वो बेजल डोज में आप डाल सकते हो, जिसके लिए डीएपी है, एनपीके के ग्रेड आते हैं बारह बत्तीस सोलह, दस दस छब्बीस, सिंगल सुपर फॉस्फेट आता है, पोटाश की कमी है तो पोटाश भी आता है। ये सारे खाद आप बेजल डोज में डाल सकते हो। ड्रिप सिस्टम का आप उपयोग कर रहे हो तो ड्रिप के अंदर आप वाटर सोल्यूबल खाद भी अप्लाई कर सकते हो।
दोस्तों, अभी बात करें जीवाणु के बारे में, तो जीवाणु क्यों ज़रूरी है? आप ऑर्गेनिक खाद डाल रहे हो और केमिकल खाद डाल रहे हो तो उसको डाइल्यूट करके पौधे की जड़ों तक पहुंचाने का काम ये सब जीवाणु करते हैं और जो हमारे पौधे हैं उसकी जड़ों को प्रोटेक्ट करने का काम भी ये जीवाणु करते हैं। जीवाणु की संख्या कम हो जाएगी, बैक्टीरिया की संख्या कम हो जाएगी तो हमारे प्लांट को न्यूट्रिशन भी कम पड़ेगा, पानी भी कम पड़ेगा और वहाँ पर डिसीज लगना चालू हो जाएगा। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि जितना मैक्सिमम बने उतना नाइट्रोजन फिक्सिंग कल्चर डालिए, phosphate solubilising bacteria, potash solubilising bacteria, Trichoderma, Pseudomonas, Paecilomyces, worm culture है। आप जीवामृत बना रहे हैं तो जीवामृत का उपयोग करिए, एडवांस जीवामृत बना रहे हैं तो एडवांस जीवामृत का उपयोग करें, गौ कृपा अमृतम कल्चर डेवलप कर रहे हैं तो उसका उपयोग करें, वेस्ट डिकम्पोजर बना रहे हैं तो उसका उपयोग करें, जितना बने उतना मैक्सिमम यूज़ करें। 4000 से 5000 लीटर पर एकड़ के हिसाब से ये कल्चर आपको अप्लाई करना है तो आपकी सॉइल इम्प्रूव हो जाएगी और ये जो खाद आप डाल रहे हो उसका पूरे पूरा बेनिफिट आपको प्लांट को मिल गया। दोस्तों, हमने खाद के बारे में पूरा बात किया और खाद हमने अप्लाई कर दिया। तो खाद अप्लाई करने के बाद तुरंत आपको पानी भरपूर मात्रा में उसको देना है। जब पहली बार आप खाद डाल देते हैं बेजल डोज में, इसके ऊपर फुल पानी जाना चाहिए और पानी देने के बाद आप हो सके तो उसके ऊपर आच्छादन भी करिए। आच्छादन करते हो दोस्तों तो आपको आने वाले समय में पानी की मात्रा कम लगेगी और जहां आच्छादन किया है उसके नीचे केचुए की गतिविधि बढ़ जाएगी, बैक्टीरियल एक्टिविटी बढ़ जाएगी, जैव रासायनिक प्रक्रिया भी बढ़ जाएगी। तो जो हमारे पौधे हैं उसको न्यूट्रिशन की कमी महसूस नहीं होगी, पानी की कमी महसूस नहीं होगी। ये सारा बेनिफिट आच्छादन के बाद हमें मिलना चालू हो जाता है। बीच में दोस्तों आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूँ। सीताफल के फार्मर एक छोटी सी गलती ये कर देते हैं कि जैसे रेस्ट पीरियड का टाइम चालू होता है सीताफल का तो वो कुछ देते नहीं है। नया फ्लावरिंग निकालने की समय में उसको एनर्जी की ज़रूरत रहेगी, तो वो समय में उसके ब्रांचेस में से पूरा एनर्जी ख़त्म हो चुका होगा और नया एनर्जी देने के लिए हम ये सारा शेड्यूल अप्लाई करवाते हैं फार्मर को, ताकि उस पौधे में एनर्जी कम ना पड़े। एनर्जी कम पड़ने की वजह से उसमें से नया जो फ्लावरिंग आ रहा है उसका ड्रॉपिंग बहुत होता है दोस्तों। कुछ कुछ जगह तो फ्रूट सेट होने के बाद भी ड्रॉपिंग आता है।
उस समय में हम क्या करते हैं कि उसको बचाने के लिए अलग-अलग खाद डालते हैं, अलग-अलग फंगिसाइड डालते हैं। दोस्तों वो उस समय कोई काम का नहीं होता है। ये समय में जो काम हुआ ना वो सबसे इम्पोर्टेंट है उसको एनर्जी स्टोर करने के लिए। ब्रांचेस में अभी एनर्जी स्टोर होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। उसके लिए मैंने स्पेशल ये पूरा वीडियो बनाया है और ये सारे पॉइंट आपके साथ मैंने शेयर किया है। और इस वीडियो का लास्ट पॉइंट है आंतर फसल। ये दोस्तों ऐसा है कि आप करना चाहते हो तो कर सकते हो, नहीं करना है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो दोस्तों ये वीडियो में मैंने ये सभी पॉइंट के ऊपर डिस्कस किया। ये वीडियो आपको कैसा लगा है मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। तो चले दोस्तों ये वीडियो को मैं ख़त्म करता हूँ, मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।